गुना जिले की सीमा पर सिंध नदी इस्तित एनिकट पर लोग जान जोखिम में डालकर एनिकट पार कर रहे हैं साथ एनिकट के उपर बहते पानी में से लोग निकल रहे हैं इसलापरवाही के कारण कभी भी कोई भी हाथसा हो सकता है जबकि एनिकट से महज 300 मीटर दूर ही नदी पर पूल बना हुआ है इसके बावजूद भी नागरी जान जोखिम में डाल रहे हैं आपको बता दे कि गुना अशोक नगर रोड पर सिंध नदी में बने एनिकट के उपर से पानी बह रहा है इस बार पूरी उचाई तक गेट लगा कर पानी रोका गया है ताकि गर्मियों में गुना शहर में पानी की आपूरती प्रभावित ना हो गुना से अशोक नगर की गाउं में जाने वाले कुछ ग्रामिड इसी एनिकट के उपर से नदी पार कर रहे हैं रविवार को ऐसे कुछ ग्रामिड कैमरे में भी कैद हुए जो की बिना किसी सुरक्षा इंतिजाम के इससे उपर से गुजर रहे हैं इससे कभी भी हाथसा हो सकता है जंकारी के मुताबिक ये निकट पर सुरक्षा को लेकर कोई इंतिजाम नहीं है जबकि नेमानुसार डैम की सुरक्षा के लिए और डैम पर अनाधिकरित प्रविश रोकने के लिए एक गाड तैनात किया जाना चाहिए गुना से तताप सिंग प्रभाकर की रिपोर्ट